आईपीसी 498 जैसे मामलों के अंदर पति की सुरक्षा करेगी ये धारा जो मैं इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ, क्योंकि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने पति की सुरक्षा के लिए इस धारा को खड़ा किया है, पति की सुरक्षा के अंदर खड़ा किया है। तो ये कौन सी धारा है मैं इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि इस धारा से पति का बाल भी बांका नहीं होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे माननीय सुप्रीम कोर्ट का साथ है जो पति को मिलने वाला है। तो यहाँ पे अंत तक आपको पूरा वीडियो देखना है, तभी पूरी जानकारी समझ में आएगी, क्योंकि आधे अधूरे वीडियो से कोई भी जानकारी समझ में नहीं आती है। तो आप अंत तक बने रहिए और पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो को देखने के बाद में आपको शेयर भी करना है। आपके इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Advocate Jitendra. आज के वीडियो में माननीय सुप्रीम कोर्ट का बहुत ही महत्वपूर्ण ऐतिहासिक निर्णय बताने वाला हूं, क्योंकि इस निर्णय के अंदर माननीय सुप्रीम कोर्ट ने पति की सुरक्षा के लिए इस धारा को खड़ा किया है। तो यहाँ पे कौन सी धारा है, देखो आमतौर पे देखा जाता है कि जो सात साल से कम सजा के जैसे आईपीसी 498 जैसे मामले होते हैं, इनके अंदर पुलिस क्या करती है, पति के ऊपर दबाव बनाती है अरेस्टिंग के नाम पे। यानी कि जो सिविल नेचर के मामले होते हैं उनके अंदर भी पुलिस अरेस्टिंग का यहाँ पे डर दिखाती है, अरेस्ट भी कर लेती है। तो ऐसे मामलों के लिए माननीय सुप्रीम कोर्ट ने इस धारा को खड़ा किया है कि जो सात साल से कम सजा के प्रावधान के मामले हैं, सिविल नेचर के मामले हैं, उनके अंदर पुलिस को ये डायरेक्शन दिया है माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कि इन मामलों के अंदर आप डायरेक्ट अरेस्ट मत करो, पहले यहाँ पे फोर्टी वन सीआरपीसी का नोटिस आपको भेजना चाहिए, जिसके नाम से एफआईआर हो रही है उसको फोर्टी वन सीआरपीसी का नोटिस भेजो, उसके आधार पर फिर इन्वेस्टिगेशन करो। यानी कि अगर अत्यावश्यक सिचुएशन है, आपको लगता है कि यहाँ पे इस मामले के अंदर अरेस्ट करना बहुत ही ज़रूरी है, अति आवश्यक है, तो यहाँ पे कारण आपको बताना होगा, उन कारणों का उल्लेख करना होगा और साथ में यहाँ पे मजिस्ट्रेट साहब की आपको परमिशन लेके और उस बंदे को अरेस्ट किया जा सकता है। अन्यथा जो सिविल नेचर के मामले हैं, नॉर्मली मामले हैं, उनके अंदर आप अरेस्ट मत करो, पहले फोर्टी वन सीआरपीसी का नोटिस भेजो। तो ऐसा ही माननीय सुप्रीम कोर्ट ने आईपीसी 498 को लेके कहा है कि इस मामले के अंदर जैसे तीन साल की सजा है, तीन साल तक की सजा का इसमें प्रावधान किया गया है, तो ऐसे मामले के अंदर आपको फोर्टी वन सीआरपीसी का नोटिस भेजना चाहिए। तो यहाँ पे माननीय सुप्रीम कोर्ट ने पति की सुरक्षा के लिए फोर्टी वन सीआरपीसी की इस धारा को खड़ा किया है, ये पति की सुरक्षा करेगी। यहाँ पे ये नोटिस है जो पति के पास में आएगा और इसके बाद में पति की अरेस्टिंग है जो नहीं होगी। यानी कि अगर ये सिविल नेचर का मामला है, पति ने ऐसा कोई ऑफेंस वगैरह नहीं किया है और यहाँ पे अत्यावश्यक सिचुएशन है नहीं, पति की यहाँ पे गिरफ्तारी बनती नहीं है, तो यहाँ पे पति की गिरफ्तारी नहीं बनेगी। फोर्टी वन सीआरपीसी का नोटिस आने के बाद में इन्वेस्टिगेशन होगा, तो यहाँ पे पति का जो डर है अरेस्टिंग के नाम पे वो निकल गया होगा, क्योंकि यहाँ पे बिना वजह पति की अरेस्टिंग है जो नहीं होने वाली है, पति यहाँ पे गिरफ्तार नहीं होने वाला है आईपीसी 498 के केस के अंदर। तो यहाँ पे जिन पतियों के मन में डर रहता है कि पुलिस हमें अरेस्ट कर लेगी, यहाँ पे हमें एंटीसिपेटरी बेल लेनी चाहिए, तो यहाँ पे इस सिचुएशन के अंदर ये डर है जो पति का खत्म हो गया होगा, क्योंकि यहाँ पे फोर्टी वन सीआरपीसी जो सेक्शन है, जो धारा है, ये पति की सुरक्षा करेगी, जो माननीय सुप्रीम कोर्ट ने पति की सुरक्षा के लिए खड़ी की है।
तो इस निर्णय की विस्तृत जानकारी के लिए आप इस निर्णय को अच्छे से रीड कर सकते हैं। इस निर्णय का यानी कि इस जजमेंट का लिंक है जो इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया गया है, यहाँ पे आप क्लिक करके इसको अच्छी तरह से आप रीड कर सकते हैं, जान सकते हैं कि मामला क्या है। तो ये जानकारी आपकी समझ में आ गई होगी। इस वीडियो को जरूर लाइक करें अगर लाइक नहीं किया, और शेयर भी करें जो उन लोगों को भी जानकारी का पता चल सके। तो फिर आगे मिलेंगे आपसे नए वीडियो नए टॉपिक के साथ में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।